कि अच्छी सिंग लेक्चेश की लेटिस्ट लाइव स्ट्रीम में दोस्तों में लाइव स्ट्रीम जो है दो क्लास के बच्चों के लिए रखे गई है एक तो उन बच्चों के लिए जो क्लास 12 में है क्लास 12 में हैं और फिजिक्स के लिए यह क्लास 12 के लिए बच्चों के लिए है क्योंकि जो बच्चे नीट और बैक्च के तयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये class रखी गई है 12th physics की class सबसे important बात यह है प्यारे बच्चों की बहुत लंबे समय बाद हमारी class हो रही है कारण मैंने आपको कल के class में बता दिया था तबित मेरी तोड़ी खराब थी अभी मैं ठीक हूँ और थोड़ा सा हो सकता है कि एक दो दिन फ्लो बनने में time लगे मेरे आवाज, मेरा energy level यह सब लोग सब कुछ जो है वापस पुराने जैसा बनने में हो सकता है थोड़ा समय जाए तब तक के लिए मैं आपके corporation के उमीद कर रहा हूँ कि आप लोग सहयोग करेंगे और इसी के साथ हम लोग आज की class को शुरुवात करते हैं सभी को नमश्कार, राम, राम, सेका, सलाम, वालेक। whichever you feel connected with, let's get started सबसे पहले बच्चो आप इस बात को समझें कि हम लोगों ने जो भी पहले पढ़ा है उसका हलका फुल का revision हम लोग करेंगे दो या पाँच मिनट के अंदर और उसके बाद जो है हम लोग आज की कक्षा को start करेंगे छीक है, चले शुरू करते हैं देखो अभी तक आप लोगों ने जो बाद स्टार्ट कीती वो शुरू कीती Electro-statics से Electro-statics से आप लोगों ने स्थिर वैद्यो तकी और Electro-word का मतलब होता है Charge इंगलिश में नहीं पढ़ा रहा हूँ यह word ऐसा है इसलिए बता रहा हूँ बहुत important word है Charge का मतलब होता है आवेश और Static का मतलब होता है At Rest इसका मतलब यह है कि आपका जो आवेश है इसको हम क्यों से प्रदाशित करते है उस आवेश का वेग कितना होना चीए शुन्य होना चीए तो अगर किसी आवेश का वेग शुन्य है अगर कोई आवेश जो है वो रुका हुआ है और रुकेवे आवेश का आप अध्यन कर रहे हैं तो उसे हम लोग उस शाखा को उस ब्रांच को हम लोग जो है इस्तिरव वैद्यत्यटकी के नाम से जानते हैं, ये हम लोगों ने पड़ा फिर आवेश की बारे में बहुत सारे discussion हमने कि जो आवेश है, वो आवेश की बहुत सारे गुंदर्म होते हैं फटाफट करके उनको रिवाइस करते हैं सबसे पहला गुनदर्म ये था आवेश का कि आपका जो आवेश है वो एक ऐसा गुनदर्म है वस्तू का जो दो शेत्र उत्पन्ने करने में उसकी मदद करता है पहला शेत्र था विद्धुष शेत्र और दूसरा शेत्र था चुम्बकिय शेत्र तो आवेश किसी वस्तु का वह गुनदर्म है जो विद्धुष शेत्र और चुम्बकिय शेत्र उत्पन करता है जिसके कारण वस्तु और या फिर कहीं पर अगर यह दोनों शेत्र हैं की कमी होती है समझने बात को अगर किसी वस्तू में इलेक्ट्रॉन की कमी होती है किसी भी कारण से अगर वस्तू में इलेक्ट्रॉन कम हो जाए तो हम कहते हैं कि वस्तू के ओपर धनावेश आया है वस्तू आपकी धनावेशी तो इलेक्ट्रॉन की कमी का मतलब होता है धनाव और अगर कहीं भी इलेक्ट्रॉन की व्रद्धी हो जाए किसी भी तरह से अगर इलेक्ट्रॉन बढ़ जाए किसी वस्तू के अंदर तो हम उसको कहते हैं कि वहां वस्तू के उपर क्या आया है रिनावेश बस हाँ यहां पर एक मोटी मोटी बात हम लोगों ने यह सीखी थी आवेश की संकल्पना दी जाती है इलेक्ट्रॉन ही है जो किसी वस्तू के आवेश के लिए उतरदाई है प्रोटोन नहीं है प्रोटोन क्यों उतरदाई नहीं है कोकि उनका एक तो दिर्विमान बहुत जादा है और दूसरी बात हम लोगों नहीं सीखी थी कि वो नाबिक क किसी भी वस्तु में होता है तो वो इलेक्ट्रॉन के आवेश का पूर्ण गुणाज होता है तो आप लोगों ने यहां से सीखा कि Q बराबर प्लस माइनस एनी इस फॉर्मुले की बारे में आपने जाना और इसको समझा जहां Q वस्तु का आवेश है एन इस्तनाहंतित एलेक्ट्रॉनों की संख्या है और E जो है वो एक एलेक्ट्रॉन का आवेश है और एक एलेक्ट्रॉन के आवेश को अब लोग बोलते हैं 1.6 इंटू 10 कीगाथ माइनस उननेस को लाम टेंटर है आगे हो समझ में यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है भूँट कोशीकी बात फिर आप लोगोंने जाना कि आप अगर किसी वस्तु का इलेक्ट्रॉन देते हो तो उसके दिर्मिमान में व्यद्धी होती है और किसी समझ dol mira tay कि हैं लोगों को पहले में पढ़ा चुका हूँ आज की क्लास को उस्ट हुआ लोगों ने कड़र लिया है बढ़िया समझ में आ गया है सबको, बहुत कुशी की बात हैं, आगे बढ़ते हैं, एक topic और है छोटा सा, वो पढ़के फिर हम लोग हमारे topic पाएंगे, आवेश के सर्रक्षन का नियम, आवेश सर्रक्षन, conservation of charge, आवेश के सर्रक्षन का नियम, इसकी heading लगा हैं सबी बच्चे, और मैं जानता हूँ कि मेरे बच्चे बहुत active हैं, class के अंदर एकदम fully active रहते हैं, और इसलिए मैं बच्चों को बाबाबा कहता हूँ कि आप लोग जब भी class में हो, तो या तो अपनी copy और pen लेकर के बैठा करो, या फिर comment section के अंदर active रहा कर आपको बहुत अच्छे से पता है कि sodium chloride, अब सारा focus मेरी तरफ कर दो मैं बहुत खास बाब बताने जा रहा हूँ, sodium chloride याद है आप लोगों को, आप लोगों ने जब class 10 में थे, मेरा बर्डे नहीं है भाई आज, मेरा बर्डे नहीं है, मेरा बर्डे नहीं है, मेरा बर्डे निर्मार में क्या होता है कि अपने एक electron का दान करता है, मैं जल्द यल्दी बताऊंगा, आपको आता है और यह चीज, sodium का electron होता है, 2,8,1, यह चाहता है कि इसका यह जो एक electron है, इसका दान हो जाएगा, तो इसका अस्टक पूरा हो जाएगा, तो यह बाई से आप क्या करत है, chlorine, chlorine क्यों grant करता है, chlorine से लिए grant करता है, बाई से आपको कि 2,8,7, इन बाई साब की स्थिति ऐसी है कि इनको अगर को आकर के भीक में एक electron दे जाए, तो इनकी जिंदिगी समर जाएगी, तो यह एक electron sodium से ले लेते हैं, और जब इस sodium से लेते हैं, तो इलेक्ट्रोन की व्र प्रकम को जोड़ करके net प्रकम लिखना चाहूं, तो आपके electron से electron तो कट जाएगा, और आपका main चीज क्या बनेगी, कि आपका जो na plus है, वो आपके CL माइनस से मिल रहा है, और क्या बना रहा है, और क्या बना रहा है, यह मोटी मोटा प्रकम है, जो यहाँ पे आपको देख बना रहा है, और क्या बना रहा है, यह समझमा आता है, कि na plus आपके CL माइनस से मिल रहा है, और na CL बना रहा है, ठीक है, अब यह समझो, यह पूरा process एक बंध कमरे के अंदर हो रहा है, इस पूरे प्रकम के अंदर किसी ने भी बाहर से, किसी को भी disturb नहीं किया, मतलब ना तो को अलग छोड़ दिया, एक कमरे के अंदर है, कि भाई तुमको जो करना है, आपस में तुम करो, na और CL को अलग छोड़ दिया, तो na ने अपना इलेक्टरन CL को दिया, यह उनके बीच के आंतरिक मामला है, मतलब बाहर से को इनको परिशान नहीं कर रहा, इसलिए हम इसको कह कहा सकते हैं कि यह जो प्रकिरिया हुई है, समझना बच्चों दियान से, मैं अपने शब्दों का प्रियोग बहुत सही से कर रहा हूं, यह जो प्रकिरिया हुई है, यह प्रकिरिया विल्गित निकाय की प्रकिरिया है, विल्गित निकाय, अब जो बच्चे थोड़ा हिस्से हैं अब बहुत बड़ा है ना उस ब्रहांत का वह हिस्सा जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो हमारा निकाए है वो हमारा सिस्टम है फ़र एगजामपल मैं यह मान सकता हूँ कि मैं अभी जित्वेजिम भॉछे इस लाईव nós में वह मेरा इस जो कमरे के बाहर क्या चल रहा है उससे मुझे को start नहीं तो चुप चाव मेरे this system को natin नहीं है तो मेरा जो system है वो कलाएगा विलगित निकाय बाहर से कोई मुझे परिशान नहीं कर रहा है तो यहां पे ऐसा ही जब आप से उनको परिशान करने वाला कोई नहीं इसलिकों बोलते हैं यह आपका विलगित निकाय प्रकरिया है ठीक है अब हम थोड़ा दिमाग लग चलेंगे प्रक्रिया के बात की, तो मैं यहां लिख रहा हूं, प्रक्रिया से पूर्व, और यहां मैं लिख रहा हूं, प्रक्रिया के पश्चाथ, अब आप इस बात पर ध्यान देना कि मैं किन-किन चीजों के बारे में चेक करूँगा, मैं कुछ चीजों को चेक करूँगा प्रकिरिया के पूर्व प्रकिरिया के पश्चात आप लोग मेरा साथ दीजेगा देखो सबसे पहले हम लिए चेक करते हैं कि प्रकिरिया के पूर्व कुल आवेश या कुल धनावेश कितना धनावेश कितना है आप लोग भी कमेंटेशन में एक्टिव हो करके बता सकते हैं म अधिराम है, संदीप है, सोनु है, है ना, नीशु वर्मा क्लास के अंदर है, बढ़िया, very good पिटा, ऐसी एक्टिव रहो, तो कुल धनावेश की बात करते हैं, अब आप लोग में साथ चेक करो, प्रक्रिया के पूर्व कुल धनावेश कितना है, कुल धनावेश, समझे रहो टोटल पॉजिटिव चार्ज, धनावेश, तो चेक करो, ये प्रक्रिया के पहले का हिस्सा है पूरा, और ये प्रक्रिया की बात का हिस्सा है, तो अगर आप प्रक्रिया के पहले के हिस्से की बात करें, तो आप कुल धनावेश को चेक करें, एने की उपर धनावेश है, औ का 1 हम लोग डिलेटिव लिख रहे हैं हम लोग औहरे फिर आपएक्षल नीख रिए लिख रहे हैं तो मिलुग बात को लिख सकते हैं और बोल सकते हैं तो मिले साल बापस देखो कुल धनावेश देख शब्दों का चैन सही से करना है चेक करना है कुल धनावेश मतलब टोटल पॉजिटिव चार्ज आपको चेक करना है प्रक्रिया के पहले और प्रक्रिया के पश्चात ये प्रक्रिया के पश्चात जो कुल धनावेश है वो कितना है जीरो है ठीक है तो कुल धनावेश हम लोगों ने चेक कर लिया उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा अब आप मुझे कमेंट एक्षिन में बताओ सेकेंड चीज मैं चेक करने जा रहा हूँ कुल धनावेश आप मुझे बताइए कि प्रकरिया के पूरव और प्रकरिया के पश्चात कितना है कैसा है, किस तरह से बताओ आप लोग कमेंट करके बताएंगे मुझे आप मैं उमीद कर रहा हूँ कि आप लोगो समझ में आ रहा है तो आप खुद जवाब देंगे कि कुल रिनावेश कितना है तो रिनावेश को चेक करते हैं अगर मैं प्रिकरिया के पहले देखूं कुल रिनावेश तो CL के उपर माइनस वन है तो मैं बोल सकता हूँ कि प्रिकरिया के पूर्व जो कुल रिनावेश है तो से संक्या, माईनस उने, प्रक्रिया के पश्चात मुझे कोई negative नहीं दिख रहा, इसका मतला प्रक्रिया के पश्चात जो है वहाँ पे negative charge नहीं है, रिड़ावेश नहीं है, तो वो जीरो होगा, बहुत अच्छे कितने सारे बच्चों ने जवाब दिया, मन खुश हो जाता है देख करके, जब हमारे बच्चे इस तरह से मैनत करते हैं Very good बिटा, बहुत ही अच्छा अब आते हैं, next point पे अपन, third कुल आवेशों की संख्या कुल आवेशों की संख्या, चेक करिए देखो, शब्द का चैन मैंने कहाना बहुत important है तो मैं क्या पूछ रहा हूँ या आपके समझ माना बहुत ज़रूरी है कुल आवेशों की संख्या की मैं बात कर रहा हूँ चेक करेंगे बच्चों, कुल आवेशों की संख्या कितनी, ध्यान दीजेगा प्रकरिया के पूर्व कुल आवेशों की संख्या, गिनने हैं आपको आपको गिनने हैं, आवेश गिनने हैं, चलो गिनते हैं प्रक्रिया के पहले कितने आवेश हैं एक प्लस हैं एक माइनस है तो आवेशों की संख्या number of charges आवेश का मान नहीं पूछ रहा है आपसे कोई आपसे कोई ये नहीं पूछ रहा है कि बताओ कितना प्लस है कितना माइनस है पस वो इतना पूछ रहा है कि ये बता दो कि आवेश हैं कितने उनकी संख्या कितनी है तो आप अराम से कर सकते हो आप देख रहे हो एक प्लस है एक माइनस है मतलब कोल आवेशों कि संख्या कितनी है दो है तो प्रक्रिया के पूर्व कोल आवेशों कि संख्या दो हमें दिखाई दे रही है प्रक्रिया के पश्चात मुझे कोई आवेश नजर नहीं आ रहा इसका मतलब प्रक्रिया के पश्चात आवेशों के संक्या कितनी है 0 है ठीक है यहां तक तो बहुत से बच्चों ने answer सही दिया है मन को सुझाता है देखकर के 2,0 ठीक है अब आते हैं चौती चीज़ पर अब आपको बताना है कुल आवेश कुल को इंग्लिश में net भी बोलते है net net है न तो कुल आवेश net charge आपको बताना है बताओ मुन्ना कुल आवेश कितना होगा net आवेश कितना है प्यार से करेंगे देखो आप लोग जानते हो मैंने ही आपको पढ़ाया है कि आवेश में जब भी कुल की बात आती है net की बात आती है तो हम क्या करते हैं हम आवेश का जितने भी आवेश हमारे पास है तो आवेश है तो हमने लिखा प्लस वन आवेशों को हमेशा उनके चिन के साथ जोड़ा जाता है ये बात मैंने पहली क्लासेज में पिछली दो क्लासेज में आपको बता रखी है उमीद करता हूँ आपको याद है तो अपने सीख रखा है कि Além के डी पर plus 1 ने तो plus 1 लिख दिया अब ये plus जोड़ने को प्रतेश्वित करता है कोकि आपको कुल आवश है है तो आप जोड़ रहे हो बाद में प्रक्रिया के पहले cl के पर कितना अवेश है ठीक, अब अगर आपने बहुत अच्छे बच्चों ने एंसर दिया है, और अगर अगर अपन प्रिक्रिया के पश्चात बात करें, तो प्रिक्रिया के पश्चात तो कोई आवेश दिखी नहीं था, वैसे भी आने सेखल के ऊपर, वहाँ पर नेट आवेश कितना है, शुन न अब ध्यान से आप सुनना आपको परिवाशा चुटकी बजाते वे समझ में आ जाएगी, देखिए, परिवाशा ये बोलती है कि विलगित निकाय की किसी भी प्रिक्रिया में, प्रिक्रिया के पूर्व और प्रिक्रिया के पश्चात नेट आवेश, आप चेक कर लें, कु रक्षित रहता है, कंजर्व रहता है, यही है आपका आवेश सनरक्षन का नियम, बहुत बड़ा नियम है, बहुत सिंपल नियम है, अब आपको समझ में आ गया होगा कि भई किसी भी विलगित निकाय की प्रिक्रिया में, प्रिक्रिया के पूर्व और प्रिक्रिया के पश कौह सी चीज बराबर दिखरी है आपको कुल नेट आवेश तो यही आपका बराबर रहता है, सनरक्षित रहता है यह बात आपको ध्यान लक्ती है, यहाँ पे साथ में एक नोट का point है, वो नोट का point भी करें कि कुल धनावेश बराबर नहीं है, कुल आवेशों की संخया भी बराबर नहीं है, तो कौन सी चीज बराबर होतीए पता हो ना चीए माल शाल कि निम ने कफन सत्य या सत्य बताईये और में लिखके दे दिया कि आवेश सेलक्षन में कल धनावेश बराबरहिए अन्प्रसरी क्या है क्या चीज़े जो बराबर होगी, हमेशा याद रखें, कुल आवेश बराबर होगा, कुल धनावेश, कुल रिनावेश, और आवेशों के संक्या बराबर हो भी सकती है, और नहीं भी, अंशुल ने लिखा है, सीमा ने लिखा है, संदीप ने लिखा है, मुस्कान ने लिखा ह बहुत अच्छे बहुत फर्मार ने लिखा है वेरी गुड वेरी गुड बहुत खुशी की बात तो अब मैं इस पर इवाशा को कम्प्रीट करता हूं उसके बाद हम टॉपिक को चेंज करेंगे आवेश सरेक्षन का नियम टॉपिक अब वा कम्प्रीट हो गया है इस टॉपि के पूर्व और प्रकिरिया के पश्चाज कुल आवेश संक्या संक्या संक्षित हो भी सकती है और नहीं भी इस पर कमपसरी वाली बात नहीं है इसका स्क्रीन शॉट लेना चाहो तो ले सकते हो और अगर आप एप्लिकेशन में बाद में पढ़ने वारे हो इसको एप्लिके से उनको हमारे द्वार दिये गए नोट्स जो है वो सही से प्राप्त हो सके और क्लासिस का रूटीन जो है वो सही चलता रहे और जिन भी बच्चों ने बैच को कि तक जॉइन नहीं किया नीचे जो नंबर आ रहे हो नंबर के ओपर कॉल कीजिएगा दस बजे बार आपको बताया जाएगा कैसे एड करना है और खुश से करना चाहें तो वाटसेप मेसेज कर सकते हैं वहाँ आपको जानकरी दे दी जाएगी अब हम शुरू करते हैं और आज की क्लास में अगले टॉपिक पर आते हैं जहां हम लोग बात करेंगे आवेशन के बारे में तो सभी जब भी हम किसी वस्तू को आवेश देते हैं सुनना ध्यान से जब भी हम किसी वस्तू को आवेश देते हैं तो किसी भी वस्तू को आवेश देने की जो प्रकिरिया है उसे हम लोग आवेशन कहते हैं समझ गए किसी भी वस्तू को किसी भी वस्तू को आवेश देने की जो प किसी वस्तू को आवेश देने की प्रकरिया को आवेशन कहा जाता है चीक है तो अगर आप किसी वस्तू को आवेश दे रहे हो तो जिस भी प्रकम से जिस भी प्रोसेस से आप वस्तू को आवेश दे रहे हो उसे हम लोग जो है आवेशन की प्रकरिया कहते है चीक है उस प्रकरिया को हम लोग आवेशन कहते है आवेशन के प्रकार की बात करते हैं देखो, आवेशन के basically दो प्रकार होते हैं, आप note करते चलें साथ साथ, copy में या comment section में, पहला होता है संपर्क द्वारा आवेशन, संपर्क द्वारा आवेशन का मतलब यह है कि हम लोग touch करेंगे, संपर्क द्वारा आवेशन का मतलब है संपर्क, संपर्क का मतलब होता है कि हम contact में लेकर के आ रहे हैं, हम चीजों को जोड रहे हैं या हम चीजों को आपस में touch कर रहे हैं, तो जब touch कर रहे हो तो संपर्क द्वारा आवेशन हैं, दूसरा आता है प्रेरण द्वारा आवेश प्रेरण द्वारा आवेशन का मतलब क्या है? प्रेरण द्वारा आवेशन का मतलब है कि आप टच नहीं कर रहे हो बिना टच किया आप वस्तू को आवेशित कर रहे हैं आज की कक्षा में हम लोग संपख द्वारा आवेशन को अच्छे से क्लियर करेंगे और अगली कक्षा में हम लोग प्रेजन द्वारा आवेशन से क्लास को शुरू करेंगे ठीक है? चलिए संपक्त द्वारा आवेशन की फिर दो प्रकार आता है पहला आता है घर्शन द्वारा आवेशन दूसरा आता है चालन द्वारा आवेशन नोट करें इसमें दो प्रकार हो गए बच्चों, पहला प्रकार हो गए आपका, घर्षन दो आवेशन और दूसरा आपका हो गया, चालन दो आवेशन, इन दोरों के बारे में आज जिस्तार में बात करेंगे, और यह टॉपिक जो है यह अगली क्लास में cover किया जाएगा, तो इस आपने जाना कि किसी भी वरस्तों को आवेशित करने के प्रक्रिया, देखो बार-बार मैं क्यों बोल रहा हूँ एक जीच को, ताकि आपको याद हो जाए, मेरा उद्देश है यह है कि इस क्लास के बाद में जब आप लोग अपनी क्लास को खतम करें, और आप आख बंद करके याद करने की कोशिश करें, तो पूरी क्लास की जो इमेज है, वो आपके दिमाग में बन जानी है, यह मेरा उद्देश यह बच्चा हूँ, और मैं बेसिक पर बहुत ध्यान देता हूँ, इसलिए इस चेप्टर का जोई स्टार्टिंग है वो बहुत बेसिक है, इसलिए मै सबसे पहले हम लोग सीखने जा रहे है, गर्शन दौरावेशन और प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा अभी मैं आपको कि प्रैक्टिकली गर्शन दौरावेशन कैसे होता है, मज़ा तो बहुत आएगा, सुनिए का ज्यान से, देखो आपको एक बात तो बहुत चैसे पता ह कि आवेश की जो संकलपना है, वो इलेक्टरॉण के आधार पर दी जाती है, सब लोग जानत हो ये बात, अगर किसी वस्तूमें से इलेक्टरॉण बाहर निकले है तो हम कहते हैं कि उस वस्तूमें से इलेक्टरॉण की कमी हुई है, और उसके उपर प्लस आया है, अगर और आवेशन में एक वस्तू को दूसरी वस्तू के साथ में रगड़ा जाता है और गर्शन द्वारा आवेशन से ही पैचान हुई थी आवेश की आप लोगों ने सर्दियों के अंदर पक्का ये चीज़ नोटिस कियोगी कि कंबल के अंदर जो अपने आप पाउं चलाते हो ह एक वस्तू को दूसरी वस्तू के साथ में रगड़ रहे हो रगड़ना सिंपल सब्देते को हिंदी शब्द है रगड़ना उससे क्या होता है मैं आपको समझाता हूं जब आप एक वस्तू के साथ में दूसरी वस्तू को रगड़ते हो बहुत मज़ाया का समझने में प्रै step by step समझो, एक वस्तू से दूसरी वस्तू में इलेक्ट्रॉन का सनांतरन होता है, फिर क्या होता है, जिस वस्तू में से इलेक्ट्रॉन निकले हैं, उस वस्तू पर आता है, प्लस, और जिस वस्तू में इलेक्ट्रॉन गए हैं, उस पर क्या आता है, माइनस, और इस प्रकार आपके आवेश्ट का निर्माण होता है प्रेक्टिकल बता हूँ बिना प्रेक्टिकल की क्या फील नहीं आता टॉपिक का मैंने इसके प्रेक्टिकल वीडियो बना रखा था और वो प्रेक्टिकल वीडियो जो है वो मैंने पिछले लेक्चर्स में दिखाया भी था तो मैं उसी को वापस से एक बार दिखाता हूँ ताकि आप लोग सही से समझ सकें देखना अब है मज़ा लेना चीज का ठीक है अब मैंने किस जगे कराया था अब चैक कर लूँ वस यहां से देखना मज़ा बहुत आएगा और समझो तो बहुत इंट्रेस्टिंग भी लगेगा देखो क्या हो रहा है पहले वह समझो यह मेरे हाथ में क्या है मैं आपको बता दूँ पहले मेरे हाथ के अंदर है उस धागी को निकाल लिया और इस तरह से मैंने उसको एक साथ जोड़ दिया तो आटे के कट्टे के साすथ भागा आधे सफेद बना बनावा है सफेद कंगा बनावाई सफेद पीला नियला जो भी हो उसका कि धाली निकाल लिया और उसको निकाल करके मैंने साथ में उपर से गिठान बनाकर जोड दिया तो ये कुछ ऐसा दिखता है अब practical को सम merits मैंने क्या किया उसको उपर से पकड़ लिया उपर से पकड़के मैंने उसके इंदर हाथ लगाया हाथ लगा कि बार बार ऐसे उसको एक ही दिशा के अंदर इस तरह से मैंने उसको जटका दिया तो जटका देने पर क्या कर रहा था, कि मैं अपने हाथ को उसकी धागई के साथ में रगड रहा था, जब मैं आप देखना भी practical में आप चेक करीये इसको, कि इस practical में क्या हुआ है, जहां से देखना, यह देखो जोर जोर तरिके से, तेजी से एक ही दिशा के अंदर, इस तर तो एक वस्तु से दूसरी वस्तु में क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन का इस्थनांतर होता है अब मैं नहीं जानता कि कहां से इलेक्ट्रॉन निकले हैं इसने मैं अंदाज लगा लेता हूँ आपके सामने यह सही भी हो सकता है गलत भी इस पे आप ज़्यादा कोट मत करना पर बात यह है कि मैं यह माल लेता हूँ कि यहां से इलेक्ट्रॉन निकल करके मेरे हाथ के उपर आगे तो अगर यहां से इसको ऐसे रगडने से एक वस्तु को दूसरी वस्तु के जब रगड़ा जाता है तो माल लेता हूँ कि यहां से इलेक्ट्रॉन निकल करके मेरे हाथ पे आगे तो जहां इलेक्ट्रॉन आये हैं उस हाथ पर नेगेटिव चार्ज डवलप हो जाएगा और यह जो धारियां हैं इन धागों में से इलेक्ट्रॉन निकल करके आया है तो इन धागों के अंदर के डवलप हो जाएगा प्लस डवलप हो जाएगा इतना खुबसूरत एक्सपरिमेंट है कि आप जब घर पे करोगे तो मज़ा जाएगा आपको क्योंकि आप इसमें दो चीज़ें सीखने वाले हो कौनसी दो चीज़ें सीखने वाले हो पहली बात जब आपने इस तरह ऐसे धागे को रगड़ा था हाथ को धागे के उपर अगड़ा था तो धागे के उपर मान ले तो हम प्लस आया था तो सभी धागों के उपर प्लस आ गया तो जब सभी धागों के उपर प्लस आया तो कि आपकी धागे पर अगर प्लस आया है तो हाथ के उपर क्या आ गया? माइनस आ गया प्लस माइनस में क्या होता है? आकर्शन होता है तो ये धागा जो है वो आपके हाथ की तरफ आकर्शित होता हुआ आपको नजर आएगा ध्यान से देखो इस experiment में जब मैंने इस experiment को शुरू किया था initially तो उस समय आपको मैं हलका सा बैक लेके चलता हूँ हलका सा देखना हलका सा बैक लेके चलता हूँ ठीक है? तो जब अपन देखते हैं क्या समझते हैं अपन अभी आपको दिखाई देगा कि जब इस स्टार्टिंग में आप देखोगे तो आपको धागे एकदम सीरे दिखाई देंगे यह देखो बड़ जैसे ही मैंने उसको रगर्णा शुरू कर दिया धागों के बीच का gap बढ़ने लग गया और मेरे हाथ की तरफ यह धागा अट्रेक्ट हो रहा है क्योंकि धागे में प्लस है मेरे हाथ में माइनस है तो प्लस माइनस में आकर्शन हो रहा है और इन धागों के खुद के बीच में प्लस प्लस होने के कारण प्रतिकर्शन हो रहा है तो यह हो रहे हैं अपने आप में दूर तो इस प्रकार से गर्शन द्वारा आकर्शन आपको देखने को मिलता है उमीद करता हूं आपको मज़ा भी आया है और समझ में भी आया है कमेंट करके बताओ कि एक्सपरिमेंट के लिए हो गया ज्यादा समय कर आप नहीं करेंगे और फिर अपने इस बात को लिख करके आग माइनस आया माइनस माइनस इसमें प्रतिकर्शन कर रहा है यह प्लस जो है वाकर्शन कर रहा है कुछ भी हो सकता है यह अपने माना है इस चीज़ को बताओ बच्चों यहां तो को समस्या है क्या किसी को यह एक्सपरिमेंट आप घर पर भी कर सकते हो यार यह से एक्सपरिम अलग आवेश है और वहां अलग आवेश है ठीक है समझे मागे है सबको बढ़िया चलिए तो अब गर्षन दौरा आवेशन की जितने भी पॉइंट्स हैं उन सभी पॉइंट्स को लिख लेते हैं नोट करिए फटा फट जल्दी से नोट करिए मैं बोलू या लिखूं चलो लिख देता हूं गर्षन दौरा आवेशन की प्रकिरिया में फटा फट नोट करो इस प्रकिरिया में जल्दी से नोट करो फिर आगे बढ़ेंगे इस प्रकिरिया में एक वस्तू को दूसरी वस्तू के साथ रगड़ा जाता है अब चाहो तो आप कॉपी में लिखो चाहो तो आप कमेंटेशन में लिखो बर लिखना आपको जरूर है और यह एक्सपेरिमेंट करना सब लोग घर पे और कमेंट करके बताना मुझसे आपसे हुआ की नहीं हुआ एक बात का ध दूसरी वस्तू के साथ रगड़ा जाता है रगड़ने का उतना सभाज़ गए गिस्ते हैं अपने ऐसे जैसे आपने देखा तो एक बस्तू से दूसरी वस्तू में उलेक्टर इक का सरांदर्ण होता है इलेक्ट्रोनों का इस्थानांत्रण होता है जो वस्तू जिस वस्तू में से इलेक्ट्रोन निकलते हैं उस पर प्लस आता है और जिस वस्तू पर इलेक्ट्रोन जाते हैं उस पर माइनस आता है इस बात को लिखते हैं जिस वस्तु से इलेक्ट्रोन निकलते हैं, उस पर धनावेश आता है, उस पर धनावेश तथा जो वस्तु इलेक्ट्रोन ग्रहन करती है, उस पर धनावेश आता है, यह बात समझ में आ गई, अब मैं यहाँ पर एक और बहुत बड़ी बात लिखने जा रहा हूँ, इसको आपको ध्यान लखना, आपके कमेंट दिखते रहते हैं यहाँ पर मुझे, और उससे मुझे आईडिय लखता है कि आप लोग कितना समझ पा रहे हो चीज़ों को, देखो, इसमें एक और बात खास है, जो आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, आपने एक वस्तू को दूसरी वस्तू के साथ में रगड़ा, और एक वस्तू से चार इलेक्ट्रॉन निकल करके दूसरी वस्तू के अंदर चले गए, तो जिस वस्तू में चार इलेक्ट्रॉन आए हैं, उसके उपर तो माइनस का चार आवेश आ गया, और जिस वस्तू से चार इलेक्ट्रॉन गए हैं, उसके उपर प्लस का चार आवेश आ गया, यह बात समझ में आती है, नोट करने वाली बात यह है कि जितना प्लस है उतना ही माइनस है क्योंकि बात तहय है कि एक वस्तू से अगर पांच एलेक्टरों निकले है थो दूसरी वस्त पर में जाएंगे तो पहली पर प्लस का पांच आवेश आएगा प्रिनावेश और धनावेश का परिमान, value, magnitude बराबर होता है। परिमान बराबर होता है। कोई भी doubt हो, तो आप comment section में पूछ सकते हैं, बता दो मैं आपको। इसको पढ़ाने से पहले ना मैं एक बात आपको क्लियर कर दूं। कि इसके अंदर कुछ word, कुछ terms ऐसी आएंगी, जो chapter number second से connected है। मैं कोशिश करूँगा, कि यहाँ पर मैं आपको उन terms को अच्छे से clear कर दूं। फिर भी अगर कोई कमी रह जाती है, तो chapter number second में आप उसको बहुत बढ़िया से feel कर पाओगे। तो अभी आपको जो भी बात में बोला, उनको अच्छे सुनना है, समझना है, नोट कर लेना है, और मन में कोई भी दूइदा होगी, तो धान रखें कि chapter number second में उसका समाधान हो जाएगा। शुरू करते हैं, मैं एक case आपके सामने रखता हूँ, कि भाई यह पानी की टंकी है जो उपर रखी भी है, और एक tank है जो नीचे है, आपके सब के घरों में इस तरह कारेजमेंट होगा, कि यह पानी की टंकी होगी, जो उपर रखी होगी है, एक tank होगा, जो नीचे को इस टैंक से एक पाइप के दौरा जोड़ दूं और उस टंकी के अंदर पानी भर दूं। इस तंकी के अंदर मैं पानी बर दूँ तो अगर नल को अन कर दिया जाए तो मैं आपसे एक नॉर्मल सवाल पूछ रहा हूँ कि पानी कहां से कहां फ्लो करेगा तो आप लोग बहुत समझदार हो आप लोग प्रैक्टिकल यह बात जानते हो देखते हो हमेशा कि पानी इस टंकी में से अपने आप पानी इस टंकी में से अपने आप इस टंक के अंदर फ्लो करेगा यह बात समझ में आती है क्यों हो रहा है सा समझेंगे इसको कि इस पानी जो है पानी इसमें से इसमें से यहां से यहां तक अपने आप जाएगा अगर आपको tank के अंदर से tanky में चड़ाना है इस tank में से उपर चड़ाना है तो वो अपने आप नहीं जाएगा उसके लिए अधो पानी का pressure आए जा फिर हम लोग उसके लिए motor का प्रियोग करते है हमारे गरते हैं हमारे गरूव में का जमीन के साथ जो इस तरह वो अलग है लेवल उसका अलग है और टंकी आपने उपपर रख रखी है तो टंकी का जो इस तरह है वो अलग है इसको लेवल 1 बोल सकते हैं L1 और इसको बोल सकते हैं L2 तो इस टंकी से इस टैंक के अंदर पानी इसलिए जा रहा है क्योंकि इन दौनों के बीच में लेवल का डिफरेंस है और आपको ये बात पता होगी कि इसलिए हमारे शेहर के अंदर जो पानी की टंकी होती है जो सप्लाई देती है पूरे शेहर को वह वहाँ उंचाई पे रखी जाती है काकी वहाँ से आपको घरों तक सप्लाई दी जा सके मोटी मोटी बात आप लोग समझ गए होगे कि पानी का जो flow है पानी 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 का जो flow है वो किसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पे इन दौनों के बीच में किस चीच का अंतर है इन दौनों के बीच में इस तर का अंतर है लेवल का डिफरेंस है यह बाद समझे में आती है ठीक है ऐसे ही माल लेज़िये आपके पास एक ऐसी वस्तू है जिस वस्तू के उपर आवेश है ये आवेशित वस्तू है और आपके पास एक ऐसी वस्तु है जिसके उपर आवेश नहीं है जिसके उपर आवेश नहीं होता है उसको हम बोलते है अनावेशित वस्तु अनावेशित वस्तु बोले तो इसका एक दूसर नाम भी है उदासीन वस्तु निव्टरल बोलते हैं इंग्लिश में तो ये वस्तु है जो आवेशीत है ये एक वस्तु है जो अनावेशीत है आपने क्या किया इन दौनों को जोड़ दिया चालकतार के द्वारा चालकतार समस्ते हो जिसके अंदर से आवेश्टецथी कर सकता है जैसे लोहे का तार हो गया, तामबे का हो गया, कॉपर है न, वो चीज जैसे ही आप एक आवेशी तवस्तू को एक अनावेशी तवस्तू के साथ चालक तार दोरा जोडते हो, क्या होगा? इस आवेशी तवस्तू के अंदर से आवेश फ्लो करना शुरू कर देगा आवेश करती करना शुरू कर देगा अनावेशी तवस्तू के अंदर जैसे यहाँ पर हो रहा है, कि जब आपने इस टंकी को इस टंक से पाइप की दोरा जोड़ दिया, तो पानी फ्लो करने लग गया, आटोमेटिकली इस टंकी से इस टंक के अंदर अब यहाँ पर जो बात समझने वाली है, पैरे बच्चों वो यह है कि पानी एक टंकी से दूसरी टंकी में क्यों जाता है क्योंकि इनके बीच में इस टर का अंतर है अब इसी चीज को यहाँ समझने की कोशिश करना जैसे एक टंकी आपने कहीं पर रखी उसका एक इस्तर था दूसरी टंकी का एक इस्तर था बिल्कुल वैसे ही यहाँ वस्तू के पास इस्तर की जगे आप शब्त काम में लेते हो विभव तो इस वस्तू के पास अपना एक विभव है इस वस्तू के पास अपना एक विभाव है अब मैंने का ना कुछ बातें जो है चेप्ट नमर 2nd में समझ में आएंगी चेप्ट नमर 2nd का नाम ही है विभाव और विभावांतर अभी मैं आपको हल्का फूलका सा हिंट देने की कोशिश कर रहा हूँ जैसे इस तंकी का एक इस्तर है इस्तर लेवल बिल्कुल वैसे ही इसका क्या है विभाव है इस तंकी में से इस टैंक के अंदर पानी जा रहा है क्यों? क्योंकि किसका अंतर है? इस्तर का अंतर है बिल्कुल वैसे ही एक वस्तू से दूसरी वस्तू में आवेश जाएगा अगर किस चीच का अंतर हो विभव का अंतर हो अर्थात इन दौनों वस्तूं के बीच में क्या हो विब वांतर तो अब मैं आपको ये मोटी मोटी बात समझाने में शायद कामियाब हो गया हूँ मुझे ऐसा लगता है कि टंकी के अंदर एक टंकी से दूसरी टंकी में पानी जाता है इसतर के अंतर के कारण और एक वस्तू से दूसरी वस्तू में आवेश जाता है विभव के अंतर के तो पानी जाना बंद कर देगा ऐसे ही अगर विभव का अंतर शुन्य हो जाए तो आवेश जाना बंद कर देगा अब यहाँ पर बहुत सारे बच्चे ऐसे कन्फूज होते हैं कि मतलब बहुत बुरा लगता है कन्फूजन क्या उत्मा आपको होता हूँ पहला कन्फूजन के दिमाग में यह होता है मैं आपको एक एक करके सारे कन्फूजन दूर करता हूँ सुनना सबसे पहला कन्फूजन नंबर वरन के दिमाग में यह होता है कि एक वस्तू से दूसी वस्तू तक आवेश तब तक जाएगा जब तक इसका पानी और इसका पानी बराबर नहीं हो जाए ऐसा तो होता नहीं है यह पूरा तंकी पूरी की पूरी खाली हो जाएगी पानी बराबर नहीं होगा पूरी की पूरी तंकी खाली हो जाएगी क्योंकि एक तंकी से टेंक में पानी इसलिए जा रहा है कोकि इनके बीच में इसतर का अंतर है तो इसतर का अंतर जब तक बना रहेगा तब तक पानी जाता रहेगा भले टंकी खाली ही क्यों न हो जाए बिल्कुल वैसे ही इन दौनों के बीच में आवेश इसलिए जा रहा है कोईकि इन दौनों के बीच में विभव का अंतर है जब तक इनके बीच में विभवांतर 0 नहीं होगा तब तक आवेश चलता रहेगा भले ये पूरा का पूरा खाली ही क्यों न हो जाए विभव का अंतर 0 होना चीए विभव का अंतर 0 होना चीए और विभव आपस में बराबर हो जाने चाहिए जैसे यहाँ पर अगर आप देखो तो एक टंकी को और दूसी टंकी को आपने सेम लेवल पर रख दिया तो क्या हुआ इन दौनों का इस्तर जो है वो बराबर हो गया और इस्तर का अंतर कितना हो गया 0 हो गया और अब आप अगर पाइप जोड़ोगे तो पानी का फ्लो नहीं होगा बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर चेक करें तो एक वस्तू और दूसरी वस्तू का अगर विभव बराबर हो जाए तो इनके बीच में विभवांतर शुन्य हो जाएगा और फिर जो आवेश है उसका प्रवाह रुक जाएगा बताओ यहाँ तक समझ माया विभवांतर शुन्य होना चाहिए और विभव बराबर होना चाहिए जब भी कन्फूजन हो रहा हो इस एक्जामपल को याद रखो तंकी का इसतर बराबर होना चाहिए इसतर जीरो नहीं होना चाहिए यह point है जिसको समझ में आगया है कमेंट कर दें और हम उस चीज को लिखे देते हैं और बात को खतम करते हैं ठीक है तो इसके अंदर मैं ये बात बोलना चाहूँगा कि इसकी परिवाशा जो है वो किस प्रकार से बनती बाकी परिवाशा आपको नोट्स वगरे में लिखी भी मिल जाएगी मैं बोल देता हूँ कोई बच्चा लिखना चाहे तो वीडियो को बाद में पॉस करके लिख लेना कि जब एक आवेशित वस्तू को सुनना घ्यान से परिवाशा बोल रहा हूँ है जब एक आवेशित वस्तू को एक अनावेशित वस्तू के साथ चालक तार द्वारा जोड़ा जाता है बहुत सुन्दर होती है परिवाशा है साइंस के अंदर कुछ बच्चे परिवाशाओं को रटते हैं आवेशित वस्तू के साथ चालक तार द्वारा जोड़ा जाता है तो क्या होता है तो आवेशित वस्तू से अनावेशित वस्तू में आवेश का इस्तनांतरण होता है ये इस्तनांतरण तब तक चलता है जब तक दौनों वस्तूओं का विभव बराबर नी हो जाए और उनके बीच का विभवांतर शुन्द ना हो जाए खतम इसी प्रिक्रिया को हम लोग चालन द्वारा आवेशन बोलते है विभवांतर है जब एक अवेशी तवस्तू को एक अनावेशी तवस्तू के दौरा चालक तार से जुड़ा जाता है तो आवेशी तवस्तू से अनावेशी तवस्तू में आवेश का प्रभाह होता आए ये प्रभाद तब तक चलता है जब तक दोनों वस्तुवों का विभव बराबर ना हो जाए और विभवांतर शुन्ने ना हो जाए और इस चीज़ को समझने के लिए आप ये टंग की वाला एक्जामपल याद रख सकते हैं इसी के साथ आज की कक्शा को मैं समाप्त करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत मजया आया है आपने देखा ना कि घरशन में भी हमने तच किया और चाले Chapter किया अब कल की कक्शा में हम प्रेरण द्वारा आवेशित का अध्यान करेंगे इसमें हम बस्तु को बिना चुए उसको आवेशित करेंगे बहुत मज़ा आएगा आपको वो करने में और एक बात और मैं सपस्ट कर दूँ कि जिन बच्चों ने अभी तक भी courses जोइन नहीं किये badges जोइन नहीं कि बच्चों कर लो क्योंकि बहुत सारी classes ऐसी हैं जो आपको application पर देखने को मिलेंगी आपको सारे NCRT की caution इसकी जितनी भी caution जितनी भी जितनी भी हम लोग देते हैं वो सब application पर मिलता है तो इसलिए आपने अभी तक badge जोइन नहीं किया है तो WhatsApp में message करिए badge को जोइन कर लीजिए force आपके badge का नाम है और मैं तो आपको suggest करूँगा कि आप IIT, Jio, Need वाला badge जोइन करें को कि इसमें 11th और 12th दौनों का content आपको एक ही जगे दिया जाता है चानकरी प्राप्त कीजिए 10 बचे बात call कीजिए नंबर पे सवाल पूछिए और badge को join कीजिए और जो बच्चे नए है क्लास के अंदर हमारा वीडियो पसंद आता है subscribe कर लो, bell icon दबालो, like करो तबा के like करो, तबा के share करो बच्चों के साथ में ताकि जादा से जादा वच्चे हमारे परिवाल के साथ में जोड़ सके बबाए, चेहिंद, take care मिलते हैं आपसे अगली अक्षा में ध्यान रखिए का मस रहिए, खुश रहिए सुरक्षित रहिए, घर पे रहिए, पढ़ते रहिए बबाए, चेहिंद कर दो, कर दो कर दो, कर दो da दो कर दो झाल झाल